Hello everybody, welcome to Mystic World 1111। आज ये आप लोगों की कलेक्टिव रीडिंग है, बट कुछ भी शुरू करने से पहले मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप इंट्रो सुन लीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट। और कल मैंने अपने कम्युनिटी सेक्शन में पोस्ट किया था मेरे न्यू चैनल के बारे में, और I am so grateful friends, आप में से बहुत सारे लोगों ने ये बोला था कि मुझे मोटिवेशनल वीडियोस के लिए एक डिफरेंट चैनल बनाना चाहिए। सो चैनल बन चुका है और पहला वीडियो आज आने वाला है। ज़रूर आपने सब्सक्राइब करना है। जिस तरह आप लोगों ने मुझे यहाँ पर सपोर्ट किया, उस चैनल पर भी ज़रूर सपोर्ट कीजिएगा। सो पहला वीडियो होगा how to get your ex back after a breakup. So description में आपको लिंक भी मिल जाएगा मेरे न्यू चैनल का, और कम्युनिटी सेक्शन में भी अगर आप जाएंगे वहाँ पर भी आपको लिंक मिल जाएगा। और चैनल का नाम है मिस्टिक मोटिवेशन 1111। सो ज़रूर आप लोग मुझे सपोर्ट कीजिएगा। I am so happy, I am so grateful and again thank you so much आप लोगों के प्यार और सपोर्ट के लिए। जितना प्यार आपने यहाँ दिया एंड I really hope कि वहाँ पर भी आप देंगे। So thank you so much friends. शुरू करते हैं आज का वीडियो, और ये भी रिक्वेस्टेड वीडियो है। किसी ने बोला था कि कारमा के ऊपर रीडिंग करें। What's their karma for hurting you? क्या उन्हें सज़ा मिलेगी? क्या उन्हें सज़ा मिली है आपको हर्ट करने की? क्या उनको कोई पछतावा है? क्या वो डरते हैं कि उन, उन्होंने आपको हर्ट किया है और उनके साथ बुरा होगा? क्या फील करते हैं वो? क्या what's their karma for hurting you? Let's see. So शुरू करते हैं फ्रेंड्स। याद रखिएगा कि कार्ड्स पॉसिबिलिटीज़ बताते हैं, आपकी Final Destination सिर्फ डिवाइन सोर्स को पता है, इसलिए आपने अपने दिल और दिमाग को ओपन रखकर इस रीडिंग को देखना है। So let's start. Spirit हमें डिवाइन मैसेज दीजिएगा। Their karma for hurting my viewer. ओ देखा आपने, आपने देखा bank failure. So this is something जो आपके पर्सन की ज़िंदगी में बहुत इंपॉर्टेंट है, पैसा, और वहीं से उनका टेस्ट होगा। ये भी हो सकता है कि पैसे के लिए उन्होंने आपको छोड़ा था, या पैसे को, थ्री डी मटीरियल लाइफ को, मटीरियल चीज़ों को उन्होंने आपके ऊपर बहुत तरजीह दी। कुछ लोगों के लिए इवन एक्सट्रीम चीज़ हो सकती है कि पैसे के लिए किसी को अपना लिया और आपको छोड़ दिया, क्योंकि आप स्ट्रगलिंग फेज़ में थे। स्पेशली अगर आप मेल देख रहे हैं, सो किसी फ़ीमेल ने आपका दिल ऐसे तोड़ा, और इसलिए तोड़ा because वो चाहती थी कि आपके पास और पैसा हो। तो anyway, wow, very amazing message. Maybe आपको ये पता चल रहा है, कहीं ना कहीं से आप तक खबर पहुंच रही है कि वो बिल्कुल डिस्ट्रॉय हो चुके हैं and now you are enjoying the gossip. So keep enjoying, obviously अगर किसी ने आपको हर्ट किया है। But you know sometimes karmic lesson तब तक लोगों को हिट करता है जब हम भूल भी चुके होते हैं और हमारे लिए मैटर भी नहीं करता है कि उसको कारमा मिला या नहीं। कभी कभार इतनी देर हो जाती है। बट याद रखिएगा कि देखें, कारमा है, एग्जिस्ट करता है।
और जो भी आप करते हो वो घूम कर आपकी तरफ आता है। एक्सपेक्टिंग न्यू बिगिनिंग, देखा है आपने? Destroyed, shattered, broken, effed up. And ये देखिए, don't want to hear it, मानना नहीं चाहते हैं वो आपके पर्सन एक ऐसे इंसान। ओ माय गॉड, ओके, आपके पर्सन हो सकता है कि ये आपके एक्स हैं, ज़रूरी नहीं है कि आपके पर्सन हो, बट आप में से कुछ लोग शायद अभी भी इनमें इंटरेस्टेड हैं। बट एनीवे, उनका karma for hurting you, so वो सोचना नहीं चाहते, समझना नहीं चाहते, with this don't want to hear it. और देखें कुछ लोग बहुत ज़्यादा डिटैच्ड होते हैं, आपके जो पर्सन है जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हैं, एक्स हैं या जो भी हैं, ये इस तरह के इंसान हैं, लाइक उनको कारमा बिल्कुल मिल रहा है, उनको सज़ा मिल रही है, उनके साथ बहुत चीज़ें ख़राब हो रही हैं, उनके घर वाले उनके साथ अच्छे नहीं हैं, उनके घर वाले उनको बोल रहे हैं अपना बंदोबस्त करो, तुम हमारे ऊपर बोझ हो, मेल हो या फीमेल हो, तुम कमाओ। मे बी उन्होंने अपनी जॉब खो दी है विद दिस बैंक फेलियर, किसी को फाइनेंशियल लॉस हुआ है बहुत बुरी तरह से, मे बी वो बिल्कुल जॉबलेस हैं इस वक्त और उनके घर वाले भी उनको कह रहे हैं कि हमने तुम्हें नहीं रखना या तुम्हें हमने नहीं पालना है, अपना कोई काम देखो, कुछ भी करो, इस तरह से। And I do feel with this bank failure and betrayal, deceit, backstab, हो सकता है जिन लोगों ने आपको छोड़ा और किसी और के पास गए, वहाँ सब उनको वहाँ से बिट्रेयल मिला है। ये उनका कारमा है आपको हर्ट करने का, कि आपको छोड़कर उन्होंने सोचा था the grass was greener on the other side, now they know that grass is not green, नहीं है ग्रीनर। ग्रास ग्रीनर वहीं होती है जहाँ पर आप वाटर करते हैं उसे। ये आपके जो, जो भी हैं ये इंसान रियलाइज़ कर रहे हैं, now they want a new beginning with this expecting. कुछ लोगों के लिए ये मैसेज हो सकता है कि आपने मूव ऑन कर लिया है लाइफ में, आपकी कोई और आ गया है, उनके साथ आपकी न्यू बिगिनिंग है, एंड कोई प्रेग्नेंट भी हो सकता है, ये भी मैसेज है इस, इस कार्ड के साथ। बट ये इंसान डिस्ट्रॉयड है इस वक्त, बिल्कुल ब्रोकन है, शैटर्ड, ब्रोकन इनटू पीसेस। कोई भी इस वक्त उनका साथ नहीं दे रहा, दे आर सो अलोन, और उनके पास कोई जगह नहीं है कि कहीं वो चले जाएं, जगह किसी के पास रह लें जाकर, मतलब दे आर सैड. और आपको ख़बर मिल रही है कहीं से, so you enjoy the gossip, right? Okay, so let's see, tarot से देखते हैं क्या फील कर रहे हैं वो, क्या उन्हें पछतावा हो रहा है अब, क्या उन्हें आपकी याद आ रही है, क्या सोच रहे हैं आपके बारे में। सो, मैंने जैसा आपको भी बताया कि they don't want to you know acknowledge the fact that उन्होंने आपके साथ इतना बुरा किया और ये उसकी सज़ा मिल रही है। मे बी अभी तक वो ये नहीं सोच रहे, ये नहीं अपने आप से एडमिट कर रहे।
बर्बाद होकर भी वो ये नहीं मान रहे कि ये मेरा इस वजह से हुआ है। This is the thing, they are very detached. इसे कहते हैं रस्सी जल गई लेकिन बल नहीं गया। तो यहाँ पर ये वाली मिसाल आती है। सो लेट्स सी क्या सोचते हैं, क्या फील करते हैं। I don't know कि आपको अभी भी इनसे मोहब्बत है या नहीं। कुछ लोगों के लिए I feel कि मोहब्बत होगी, बट आप अपना लॉजिकल माइंड यूज़ कर रहे हैं, विच इज़ गुड, क्योंकि हमारे पास देखिए द हाई प्रीस्टेस है, ये आप हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, you know, you know the tea क्या चल रहा है उनकी ज़िंदगी में। एंड क्वीन ऑफ सोर्ड्स ये आप हैं, मेल हो या फीमेल। आपने सोचा कि अच्छा ठीक है जाओ मुझे छोड़कर, मुझे वो सॉन्ग याद आ गया, मुझे छोड़कर जो तुम जाओगे बड़ा पछताओगे। सो वही चीज़ हो रही है, क्योंकि आपको पता था आपकी वर्थ, आपकी value, what you bring to the table, और आपको पता था हमेशा से आपको छोड़कर ये कहीं पर भी जाएंगे नाकामी है, आप जैसा कोई उनको नहीं मिल सकता, आप हमेशा से ये बात जानते थे। Okay, we have three of pentacles, knight of pentacles. So Taurus, Virgo, Capricorn यहाँ पर आ रहा है, Pisces, Cancer, Aquarius and Libra. Ten of wands, knight of wands. अब आप में से कुछ लोग बड़े इंटरेस्टिंग हैं, कुछ लोग चाहते भी हैं कि उनको कारमा मिले, but at the same time आप हर्ट भी होते हैं, आप उनको तकलीफ़ में देखना भी नहीं चाहते हैं। And it makes you a very nice person. Obviously आपका दिल साफ़ है, आप अच्छे इंसान हैं, इसलिए भी आपको तकलीफ़ भी होती है, आप उनको तकलीफ़ में नहीं भी देखना चाहते, बट जब आप तकलीफ़ में जाते हैं और सोचते हैं जो कुछ उन्होंने आपके साथ किया, तो फिर उस मोमेंट में आपका दिल करता है कि उनको कारमा मिले, right? And this is normal, इसमें कोई बुरी बात नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली हम इंसान हैं और इंसानों वाली ही एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए। बट अगर आप माफ़ कर देते हैं तो वो दर्जा भी बहुत बड़ा है, बहुत बड़ा है। बट अगर आप नहीं माफ़ कर पा रहे हैं, इट्स नॉर्मल, इसमें कोई बुराई नहीं है। And we have the tower. Okay, ये देखिए three of swords, three pentacles and three of wands. Three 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 किसी के लिए इंपॉर्टेंट हो सकता है, ये भी थ्री है। सो, आप ये एम्प्रेस हैं। देखा, मैं आपको पहले भी बोल रही थी कि आपको पता है कि what you bring to the table, आपकी क्या एनर्जी है, आप अपनी वर्थ जानते हैं, अपनी वैल्यू जानते हैं। तो ये देखिए ना, टावर और डिस्ट्रॉयड, शैटर्ड, दोनों सेम एनर्जीज हैं कि उनकी ज़िंदगी में हर चीज़ डिस्ट्रॉय हो रही है इस वक्त, और उनको पता है कि आप उनको अभी भी एक्सेप्ट कर लेंगे। उनके दिल में ये बात है कि आप एक्सेप्ट कर लेंगे। ये भी हो सकता है कि पैसों के लिए वो आपसे राब्ता करें, आपको बोलें मेरी फाइनेंशियल हेल्प कर दो, मेरी मदद कर दो, मैं बहुत ब्रोकन हूँ। उनको पता है सिवा आपके उनको और कोई उन, उनके लिए कुछ नहीं करने वाला है और आप हमेशा उनकी बार बार मदद कर देते हैं। ये वाला कार्ड भी हम यहाँ रख लेते हैं। सो बहुत हार्ट ब्रोकन नहीं है इंसान। यहाँ पे टॉरस भी आ गया है, सेजिटेरियस भी आ गया है एंड स्कॉर्पियो भी आ गया है। सो ये स्टार साइंस आप देख लीजिए, इसमें से कोई आपका या उनका हो सकता है, बट ज़रूरी नहीं है। सो, वो इस फैक्ट को you know मानना नहीं चाहते कि ये मेरे बोए हुए बीज हैं जो अब फाइनली ग्रो कर रहे हैं, नेगेटिविटी के बीज, और मेरी ज़िंदगी में प्रॉब्लम क्रिएट कर रहे हैं। एंड वो दोबारा से आपको तंग करने आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं। आप देखिए ना, नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी है, पेज ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी है। इन दोनों कार्ड्स को देखकर I feel कि they will come back to you with something very small और फॉर सेल्फिश रीजंस। फिर आकर सेल्फिश होंगे, मुझे मेरा मदद कर दो, या वैलिडेशन के लिए आपके पास आ जाएंगे कि आप उन्हें गुड फील करवाएंगे, आपकी प्रेजेंस, आपकी, आप कह लो कि पॉजिटिव एनर्जी लेने आएंगे आपके पास। जो कि बहुत अच्छे रीजंस की वजह से वो नहीं आ रहे हैं वापस। हो भी सकता है कि कहीं ना कहीं उनके दिल में आपके लिए मोहब्बत हो, बट I just feel के फिर भी ये इंसान बहुत सेल्फिशली बिहेव कर रहे हैं और सेल्फिश रीजंस की वजह से आएंगे, अपने लिए आएंगे। ये सोच कर नहीं आएंगे कि आप हर्ट हैं, आपको इतनी तकलीफ़ उन्होंने दी है इसलिए मुझे जाना है उसके पास। अपने इंटरेस्ट के लिए आएंगे जब आएंगे। सो राइट now उनका कर्मा क्या है? डिस्ट्रॉय हैं, हो गए हैं, कुछ नहीं है उनके हाथ में, उनका अपना खुद का कुछ भी नहीं है, उनकी कोई फाउंडेशन नहीं है। आप उनसे बहुत बेटर पोजीशन में हैं और आप ये बात जानते हैं। आप उनसे ऑलरेडी बेटर पोजीशन में, आपको क्या ही उनका कर्मा चाहिए, आपने उनको क्या ही डिस्ट्रॉय होते हुए देखना है, क्योंकि आप तो ऑलरेडी उनसे बेहतर हैं। आप हील भी कर जाएंगे, आप आगे भी निकल जाएंगे लाइफ में, सक्सेसफुल भी हो जाएंगे। वो ऑलरेडी बहुत मिजरेबल सिचुएशंस और सर्कमस्टेंसेस में जी रहे हैं। एंड I also feel कि जब वो आपके साथ रिलेशन में थे तब भी वो बहुत मिजरेबल सिचुएशन में जी रहे थे, आप तब भी उनसे बेटर पोजीशन में थे हर लिहाज से। तो इनको क्या ही मज़ीद किसी ने डिस्ट्रॉय करना है, ऑलरेडी इनकी तो ज़िंदगी बड़ी मुश्किल है।
आपको ऐसा लगता होगा कि they are having fun, they are happy. No, deep down they are broken, shattered. Card देखा ना आपने, डिस्ट्रॉयड, बिल्कुल डिस्ट्रॉय हुए हुए हैं। और ये सारे कार्ड्स आपके सामने आए हैं, राइट? तो ये इंसान हार्ट ब्रोकन है, तकलीफ़ में है और ज़िंदगी में कोई भी चीज़ उनके ठीक नहीं चल रही है। आपसे रिकन्सिलिएशन की कोशिश करेंगे ये। सो ये डिपेंड आपके ऊपर करता है कि आप कैसे रिस्पॉन्ड करेंगे, आपने क्या करना है। आ, मैं ये देखना चाहती हूँ कि क्या उनके दिल में आपके लिए प्यार है, थोड़ा सा कोई फीलिंग है या नहीं। मैं ये जानना चाहूँगी, क्या उनको रियलाइजेशन होगी या नहीं, क्या उन्हें पछतावा है या नहीं, उन्होंने आपके साथ क्या किया है, या होगा ये पछतावा, क्या फीलिंग्स हैं उनके दिल में, क्या है deep down, what's in their heart. Queen of Pentacles, okay very nice, ये आप हैं Queen of Pentacles. Oh we have the Lovers. ये भी हो सकता है कि कोई और भी है और आपको भी रखना चाहते हैं ज़िंदगी में, because this is about choice. The Hanged Man, Page of Sword, देखा आपने, पेज की एनर्जी आ रही है इनकी, the Fool. I just feel in this situation foolishly behave कर रहे हैं वो, इमेच्योरली बिहेव कर रहे हैं। नाइट ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आपको पता है बहुत स्टेबल नहीं होती है। नाइट ऑफ पेंटिकल्स अगर अकेला होता इस रीडिंग में तो और बात थी। एक तो बहुत स्लो हैं ये इंसान और दूसरा बिल्कुल भी कंसिस्टेंट नहीं है, सीरियसली नहीं लेते हैं चीज़ों को। एक दिन कोई बात कहते हैं, अगले दिन कुछ और कह रहे होते हैं। एक दिन वो कहते हैं अच्छा मैंने ये बिज़नेस करना है, अगले दिन वो कोई और बिज़नेस कर रहे होते हैं। किसी चीज़ में कंसिस्टेंट नहीं है ये इंसान और यही इनकी नाकामी की वजह है। अगर इस वक्त ये डिस्ट्रॉय भी हो रहे हैं, वजह यह है कि ना रिलेशनशिप्स में कंसिस्टेंट हैं, ना अपने काम में कंसिस्टेंट हैं। उनका माइंड, उनकी एनर्जी बड़ी ऑल ओवर द प्लेस है। सो, बहुत ज़्यादा इनको ग्रो करने की ज़रूरत है। एंड I feel कि ये उनकी ज़िंदगी का ब्रेकिंग पॉइंट हो सकता है, क्योंकि हमारे पास जजमेंट है और बहुत कुछ रियलाइज़ कर सकते हैं, अपॉर्चुनिटी है उनके लिए ग्रो करने की, चीज़ों को अंडरस्टैंड करने की, कहाँ पर उनसे मिस्टेक्स हो रही हैं, ये सारी चीज़ों को मानने की उनके पास अपॉर्चुनिटी है। बट ऑब्वियसली अपॉर्चुनिटी है, बट इसको एक्सेप्ट करना है या डिनाई करना है ये तो उन्हीं के हाथ में है, राइट? हम तो ज़बरदस्ती कुछ नहीं कर सकते। सो यूनिवर्स की तरफ से ये अपॉर्चुनिटी तो आ चुकी है, डिवाइन इंटरवेंशन हो चुकी है, सब कुछ डिस्ट्रॉय हो रहा है। ये उनको सोचना चाहिए इस मोमेंट में कि ये सब कुछ जो डिस्ट्रॉय हो रहा है इसके पीछे क्या रीज़न हो सकता है। अब पता नहीं वो सोचेंगे या नहीं। बिल्कुल थोड़ी पॉसिबिलिटी है विद जजमेंट के वो शायद सोचेंगे।
बट स्टिल जब वो आपकी तरफ आ रहे हैं तो बहुत सीरियस एनर्जी के साथ नहीं आ रहे हैं। They do have feelings for you, they do have with the lovers energy. बड़ा इंटेंस कनेक्शन है। इस कनेक्शन ने आपको बहुत टेंशन दी है, बहुत आपके पेशेंस को टेस्ट किया है इस कनेक्शन ने, बहुत सहा है आपने। क्योंकि जब इन इनकन्सिस्टेंट इस तरह के लोग होते हैं, in and out, on and off, अपनी कन्वीनियंस पर बात करना, जब दिल किया आ गए, अपना कोई मतलब लिया और चले गए, फिर कुछ दिन बाद आ गए, फिर गायब हो गए, तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा तकलीफ़ दह होती है इंसान के लिए, और ये चीज़ आपने सही है इस कनेक्शन में। सो थ्रू आउट इस रीडिंग में देखें ना कि आपकी एनर्जी आ रही है queen of pentacles, the empress, queen of swords. तो आप बहुत मच्योर इंसान हैं और बहुत आपकी एनर्जी में एक ठहराव है, स्टेबिलिटी है, एक सीरियस स्टेबल पार्टनर हैं आप, लेकिन आपके पर्सन आपके टोटली ऑपोजिट हैं, टोटली ऑपोजिट। सो मैं बार बार आपके पर्सन कह रही हूँ, हो सकता है आपके एक्स हों, मे बी आप इनको ज़िंदगी में लेना ना चाहते हों, कुछ लोग लेना भी चाहते होंगे, बट ऑब्वियसली बहुत सारे लोग रीडिंग देख रहे हैं, सबके लिए डिफरेंट डिफरेंट मैसेजेस हैं, तो जो आपसे मैच नहीं कर रहा मैसेज उसको आप रहने दें। तो यस, मुझे ये नज़र आ रहा है कि ये इंसान, उनके दिल में फीलिंग्स हैं आपके लिए, बट पता है बहुत इमेच्योर एनर्जी है, चाहे उनकी एज जो भी है, बहुत इमेच्योरिटी है, इमोशनल इमेच्योरिटी है, मानते नहीं हैं, ज़िद है, इम्पल्सिव इंसान है, बहुत ज़्यादा डिटैच्ड हैं अपने आप से, स्पिरिचुअली बहुत ज़्यादा आप कह लें कि इवॉल्व्ड नहीं हैं, सोर्स से बहुत ज़्यादा डिटैच हैं, जो भी उनके मोरल्स हैं, उनकी वैल्यूज़ हैं, रिलीजन है, जो भी रिलीजन है उनका आपका, ये उससे भी कनेक्टेड नहीं है। You know, जब आप अपने बिलीफ सिस्टम से दूर होते हैं तो आप बिल्कुल समझ लें कि भटक जाते हैं। इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आपकी ज़िंदगी में एक बिलीफ सिस्टम हो, it keeps you you know moving and going forward. आप नोटिस कर लिए क्या कर लीजिएगा, जो लोग अपने रिलीजन से, अपने बिलीफ सिस्टम से दूर होते हैं, वो डिप्रेशन के अंधेरों में चले जाते हैं, वो परेशानियों में घिर जाते हैं। चाहे जो भी आपका बिलीफ सिस्टम है, अगर आप मुस्लिम हैं, अगर आप हिंदू हैं, अगर आप क्रिश्चियन हैं, but you have to have a belief system, you have to have something जिस पर आपका फेथ हो, राइट? सो आपके जो भी, जिसको भी आप अपना सोर्स मानते हैं, उससे अगर आप कनेक्टेड नहीं रहेंगे, अपने बिलीफ सिस्टम से कनेक्टेड नहीं रहेंगे, तो फिर ये प्रॉब्लम्स होंगी जो अभी आपके पर्सन के साथ हो रही हैं। सो एक ये ह्यूज रीज़न है, एक मेन चीज़ तो यही उनका कार्मिक लेसन है, यही उनका कर्मा है कि वो बिल्कुल भटक रहे हैं इस वक्त। कोई डायरेक्शन नहीं है, कोई गोल नहीं है, कोई ड्रीम्स नहीं है, बस भटक रहे हैं वो, अभी तक भटक रहे हैं, कोई पर्पज़ नहीं अभी तक उन्होंने फाइंड आउट किया। तो कभी किसी से मदद ले ली, कभी किसी के पास बैठ गए, बस चार लम्हे एंजॉय कर लिया, बस बस ये ज़िंदगी गुजर रही है, कोई गोल नहीं है। तो बिल्कुल एक भटके हुए मुसाफिर हैं इस वक्त आपके पर्सन। वैसे तो हम सभी मुसाफिर हैं, लेकिन आपके पर्सन बहुत ज़्यादा इस वक्त डिस्ट्रॉय हुए हुए हैं और यही उनका कारमा है। एंड you know what कि मुझे ये भी नज़र आ रहा है कि सिर्फ आप नहीं हैं, ये और लोगों को भी हर्ट करते हैं। I also feel कि उनका कोई मेंटल इशू भी हो सकता है, उनके फैमिली मेम्बर्स के साथ भी उनकी नहीं बनती, वो किसी वर्क प्लेस पर हो वहाँ पर लोगों से लड़ाई झगड़े उनके होते हैं। तो ये प्रॉब्लम तो उनका चल रहा है, ये उनका इशू है जिसको उनको देखना पड़ेगा। अब उनका ये इशू सबके साथ ऑलमोस्ट चल रहा है, सिर्फ आपके अकेले के साथ नहीं है ये इशू। तो इसको तो उनको अब हील करना पड़ेगा, because बहुत ज़्यादा इसकी वजह से उनकी ज़िंदगी में मसाइल हो रहे हैं। सो यस, ये है उनका कर्मा आपको हर्ट करने के लिए। सो, अब हम और क्या मैसेज देखें इसके ऊपर। हम ये देखते हैं कि क्या ये इंसान कभी हील कर जाएंगे, क्या कभी, क्या कोई पॉसिबिलिटी है कि ये इंसान चेंज होंगे या एक्नॉलेज करेंगे कि हाँ मैंने ये गलतियाँ की हैं, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था ज़िंदगी में। Let's find out. But अभी मैं ये सोच रही हूँ कि इसके लिए मैं कौन सा डेक यूज़ करूँ, काफ़ी कंफ्यूज्ड हूँ मैं इस बारे में, कौन सा डेक हमें यूज़ करना चाहिए फ्यूचर पॉसिबिलिटीज़ के लिए। Let me just see, please just give me a moment. क्या ये ओके, हम यही यूज़ कर लेते हैं, बिलो द सरफेस। क्या ये इंसान कभी हील करेंगे? क्योंकि हमें बिलो द सरफेस ही जाना है। सो लेट्स सी, क्या ये इंसान कभी रियलाइज़ करेंगे, कभी चेंज होंगे, क्या होगा, क्या पॉसिबिलिटी है? ओके, ओ माय गॉड, एक तो रैपिड चेंजेस देखिए, राइट पाथ, क्योंकि भटक रहे हैं, उन्हें फाइंड आउट करना है सही रास्ता। You are on the right path, keep going through the in betweens. Number 23 है और प्लस करें तो 5 बनता है, कॉन्फ्लिक्ट एंड चेंज का नंबर भी है।
सो ये राइट पाथ है। अगर हर चीज़ डिस्ट्रॉय हो रही है, ये उनको लीड कर रही है उनके बेहतर फ्यूचर की तरफ, बेहतर अंडरस्टैंडिंग की तरफ, अगर वो समझ जाएं। फिर है हमारे पास unexpected guest, someone will be visiting you soon, number twenty seven. तो हो सकता है ये इंसान बहुत जल्द, मैंने तो आपको बोला है कि आपसे रिकन्सिलिएशन की कोशिश करेंगे, बहुत जल्द मुलाकात की, कुछ बातें करेंगे आपसे, आपकी मदद चाहिए होगी। Your ancestors are watching, make them proud. Number thirty two है। सो, उनके एंसेस्टर्स उनको देख रहे हैं, उनसे उनको ये बोला जा रहा है make them proud. Maybe कोई जनरेशनल ट्रॉमा है, कोई ऐसी चीज़ है जो चलती आ रही है उनके ख़ानदान में और वो उसको कैरी कर रहे हैं बजाय इसके कि वो उसको हील करें। And then embracing rapid changes, you are fully equipped. और देखिए रैपिड चेंजेस का दो बार यहाँ मैसेज आया है, तो चेंज तो आ रहा है, कॉन्स्टेंटली उनकी ज़िंदगी में चेंज आ रहा है। बस ये है कि अब उनको एम्ब्रेस करने की ज़रूरत है। तो बिल्कुल ये पॉसिबिलिटी है कि वो इस चेंज को एम्ब्रेस करेंगे, ये उनकी ज़िंदगी का ब्रेकिंग पॉइंट हो सकता है और यही राइट पाथ है जिससे वो लाइट फाइंड आउट करेंगे। मुझे कुछ लोगों के लिए ये भी फील हो रहा है कि अर्ली ट्वेंटीज़ में हो सकते हैं आपके पर्सन, बहुत कम लोगों के लिए ये मैसेज अर्ली ट्वेंटीज़ में हो सकते हैं। मैक्सिमम एज उनकी मुझे थर्टी फाइव तक लग रही है और I feel कि अभी ये उनकी ज़िंदगी का एक ऐसा फेज़ है जहाँ पर उनको समझना होगा वंस एंड फॉर ऑल कि ये जो ऐसे चल रहे हैं ना, वो ऐसे नहीं चल सकते हैं वो पूरी ज़िंदगी। They really need to learn something here. So yes, possibility तो है कि ये इंसान लर्न करेंगे। मुझे नहीं पता कि अब दोबारा आप आप उनको एक्सेप्ट करोगे या नहीं, बट आप उनकी ज़िंदगी में ज़रिया ज़रूर बने हैं अवेकनिंग का। आपकी वजह से उनकी ज़िंदगी में ये चेंज आएगा। तो शायद आपको उनकी ज़िंदगी में इसलिए भेजा गया ताकि वो अपना ये कार्मिक लेसन लें। इसमें आपके लिए पनिशमेंट नहीं थी, इसमें उनके लिए सीखने को बहुत कुछ था। सो, इस तरह से इस सिचुएशन को आपने देखना है। अब हम आपके येस एंड नो क्वेश्चन के ऊपर आने लगे हैं, साथ आपके लिए लेटर्स और नंबर्स होंगे। सो फ्रेंड्स, अगर आप Personal Reading book करना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन में आपको व्हाट्सएप नंबर मिल जाएगा, उस पर आप कनेक्ट कर सकते हैं। एंड फ्रेंड्स, मेरे न्यू चैनल का लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ज़रूर आपने करना है subscribe. And thank you so much advance में जिन लोगों ने ऑलरेडी सब्सक्राइब कर लिया है, thank you so so much, I am so happy. So शुरू करते हैं आपके येस एंड नो से। हमारे पास आ गया है one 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 four S B P F H B Q nine nine. Okay, yes आ चुका है आपका answer. Nine Q C C three three K S O seven seven U five J G N Z Z B Y five five V Q G H A ten and two. So ये आपके लेटर्स और नंबर्स हैं और ये थी आपकी रीडिंग। कुछ भी आपके लिए हेल्पफुल रहा, पसंद आया, मुझे आप ज़रूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। और अगर आप नए थे मेरे चैनल पर, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, सब्सक्राइब किए बिना मत जाइएगा। मेरी आप सब लोगों के लिए बहुत सारी दुआ है। आप अपनी लाइफ में जो भी मैनिफेस्ट करना चाहते हैं, न्यू लव, ट्रू लव आपकी लाइफ में ज़रूर मैनिफेस्ट हो और ज़रूर होगा, क्योंकि you are worthy of love and you are lovable. अपने आप को ये ज़रूर बताया करें। अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। मैं मिलूँगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then, love you lots, bye bye.